ये हमारे देश के प्रधानमंत्री इतने कमजोर और डरे सहमे हैं कि नेपाल जैसे दो कौड़ी के देश को जवाब नहीं दे पा रहे, तो आप सोच सकते हैं कि क्या इस प्रधानमंत्री से क्या उम्मीद किया जाए। कि किशनगंज के बॉर्डर पर नेपाल इतना दुस्साहस कर रहा है और प्रधानमंत्री जी सरेंडर प्रधानमंत्री हैं। जो प्रधानमंत्री जी कहते थे कि हमारा सीना छप्पन इंची का है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जवान कतर कतर चलता है, छप्पन इंची का है। प्रधानमंत्री जी एक नंबर के निकम्मे निकारे डरपोक प्रधानमंत्री पूरे आजाद भारत में पहली बार मिला है जो नेपाल जैसे देशों से डर गए, जो रातों रात बारह घंटे के अंदर कराची लाहौर पहुंचने की बात कर रहे थे, तो क्या नेपाल जैसे देशों की भी जवाब देने की हिम्मत नहीं है? इनकी पैंट गीली हो गई। नेपाल का इतना साहस कैसे हो सकता है? जो देश हमारे यहाँ हींग शिलाजीत बेचता था, जो हमारे यहाँ चौकीदारी करता था, तो ये कहते हैं वो चौकीदार चौकीदार भाई भाई हम कैसे कार्रवाई करें। चले थे हिंदुस्तान को बनाने अमेरिका जर्मनी, बना दिया इन्होंने नेपाल। प्रधानमंत्री जी पूरे दमखम के साथ सिर्फ कहते हैं congress मुक्त भारत करेंगे। कैसे कर लेंगे प्रधानमंत्री जी? आप congress पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे थे और congress के तमाम नेताओं को खरीदकर सरकार बनाने में, देश लूटने में लगे हैं। ऐसे में कैसे आप देश की विकास की उम्मीद कर सकते हैं? प्रधानमंत्री जी मूर्ख प्रधानमंत्री है। आप देख रहे होंगे देश का लुटेरा, जी न्यूज का मालिक, भाजपा का राज्यसभा सांसद सुभाष चंद्रा, जिसने यस बैंक में डकैती डाली। अब इन चैनलों से उम्मीद करेंगे, अंबानी के चैनल हैं, अडानी के चैनल हैं, पौने दो आंख वाला बाबा रामदेव के चैनल हैं।
अभी अभी नेपाल ने अंधाधुंध फायरिंग किया है आपको बिहार की तरफ, तो क्या कहेंगे, लगातार ये चीजें हो रही है।
मीटिंग नहीं कराई आज तक इंडिया में उसको ज़िले में सचिव दे रखा लेटर दिया है अभी उसको तीन महीने हुए ज़िले में सचिव बनाया उसको उसको वो पच नहीं रही। वो कह रहा है मुझे पच दे रहा हूँ।
देखिए, बगैर बुलाए कहीं भी जाने से, बगैर बुलाए जो जाए वो पाछे पछताए। प्रधानमंत्री जी को पता होना चाहिए हिंदू धर्म के फर्जी ठेकेदार हैं प्रधानमंत्री जी। जब माँ पार्वती अपने पिता दक्ष प्रजापति के यहाँ बगैर बुलाए गए थे, उनको सती होना पड़ा। प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश के पैसे को, खजाना को खाली कर दिया पूरे विदेश भ्रमण करने में। ये कहते थे कि मेरी माँ बर्तन मांजती थी, मैं चाय वाले का बेटा हूँ, मैं पिछड़े वर्ग से आता हूँ, मैं गरीब का बेटा हूँ। कहते कहते इन्होंने जो अय्याश की जिंदगी जी है भारत के पैसे से, उसका ये नतीजा है। प्रधानमंत्री जी के विदेश नीति खराब होने के कारण, आर्थिक नीति खराब होने के कारण, प्रधानमंत्री के दम्भी, अहंकारी और ज्ञानी होने के कारण जो देश की स्थिति पूरे विश्व के मानचित्र में भारत की छीछा लेदर इन्होंने कराया है, इसका खामियाजा देश को भुगतना पड़ रहा है, खास करके बिहार को भुगतना पड़ रहा है। जिस नेपाल के साथ बेटी रोटी का संबंध था, माँ सीता का जन्मस्थल ही बिहार और जो उनका जनकपुर धाम था वो मिथिला में। अब देखिए कि किस तरीके से प्रधानमंत्री जी के प्रधानमंत्री जी के अविवेकपूर्ण रवैये के कारण प्रधानमंत्री जी सबसे पहले सीतामढ़ी के साइड में फायरिंग करता है।
वहाँ कुछ लोग हम घायल हो जाते हैं। फिर अब नया घटना हो गया कि आप पूरे देखिए कि किशनगंज के बॉर्डर पर नेपाल इतना दुस्साहस कर रहा है और प्रधानमंत्री जी सरेंडर प्रधानमंत्री हैं। जो प्रधानमंत्री जी कहते थे कि हमारा सीना छप्पन इंची का है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जवान कतर कतर चलता है, छप्पन इंची का है। प्रधानमंत्री जी एक नंबर के निकम्मे निकारे डरपोक प्रधानमंत्री पूरे आज़ाद भारत में पहली बार मिला है जो नेपाल जैसे देशों से डर गए प्रधानमंत्री जी। हम पूछना चाहते हैं प्रधानमंत्री जी से, जो प्रधानमंत्री जी और उनके टीम के पूरे लोग बरबोलेपन के शिकार थे, जो एक सर के बदले में दस सर लाने की बात कर रहे थे, जो रातों रात बारह घंटे के अंदर कराची लाहौर पहुंचने की बात कर रहे थे, तो क्या नेपाल जैसे देशों की भी जवाब देने की हिम्मत नहीं है? इनकी पैंट गीली हो गई। नेपाल का इतना साहस कैसे हो सकता है? जो देश हमारे यहाँ हींग शिलाजीत बेचता था, जो हमारे यहाँ चौकीदारी करता था, तो ये कहते हैं वो चौकीदार चौकीदार भाई भाई हम कैसे कार्रवाई करें। चले थे हिंदुस्तान को बनाने अमेरिका जर्मनी, बना दिया इन्होंने नेपाल, श्रीलंका से तुलना करने लगे, कहे वो भी चौकीदार मैं भी चौकीदार, कैसे काम चलेगा?
लेकिन विदेश नीति की तो अक्सर तारीफ होती थी ना मोदी जी की।
देखिए, तारीफ करने वाले भाजपा के आईटी सेल के लोग, देश के दलाल मीडिया के भरवे पत्रकार थे जो उनकी प्रशंसा करते। क्या आप विदेश नीति की प्रशंसा कहेंगे कि नेपाल जैसा दो कौड़ी का देश परेशान करे? इन्होंने कभी भी सकारात्मक दिशा में पहल नहीं किया। इन्होंने अब देखिए काहे नहीं करेगा। आप नेपाली मूल के लोगों को प्रधानमंत्री के गृह जिले में, जहां गृह क्षेत्र है बनारस में, माथा मुड़वा के जबरदस्ती जय श्री राम लिखाते हैं, मॉब लिंचिंग करने की कोशिश करते हैं। तो कोई भी देश पूरे विश्व में आज जो भारत की स्थिति हो गई है, चाहे अमेरिका हो या गल्फ कंट्री हो, मुस्लिम देशों की कंट्रियाँ हो, सभी जगह भारत का मतलब छवि खराब कर दिया प्रधानमंत्री जी ने। प्रधानमंत्री जी अहंकारी हैं, अज्ञानी हैं, कोरा गप्पू हैं। पूरा देश ने मान लिया है कि फेंकू ही पप्पू है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी के अविवेकपूर्ण रवैये के कारण आज बात बात में पाकिस्तान पाकिस्तान धमकी दे ही रहा था, श्रीलंका भी आंखें तरेर रहा है, इधर भूटान हमारी ज़मीन के आंखें तरेर रहा है, पानी रोक दिया, इधर नेपाल हमारे चैनलों को ब्लैक लिस्ट में डाल दिया, फायरिंग कर रहा। ऐसी स्थिति में प्रधानमंत्री जी को सिर्फ देश के बारे में सोचना चाहिए, नहीं कि राजस्थान में सरकार बनाने के बारे में सोचना चाहिए। जो पीएम केयर फंड में पैसे आए, कोरोना महामारी के बारे में सोचना चाहिए, सीमा पर तनाव के बारे में सोचना चाहिए, बिहार और पूर्वोत्तर के राज्यों में जहां बाढ़ की समस्या है उसके बारे में सोचना चाहिए। प्रधानमंत्री जी पूरे दमखम के साथ सिर्फ कहते हैं congress मुक्त भारत करेंगे। कैसे कर लेंगे प्रधानमंत्री जी? आप congress पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा रहे थे और congress के तमाम नेताओं को खरीदकर सरकार बनाने में, देश लूटने में लगे हैं। ऐसे में कैसे आप देश की विकास की उम्मीद कर सकते हैं? प्रधानमंत्री जी मूर्ख प्रधानमंत्री है। राजा के मूर्ख होने का प्रजा को खामियाजा भुगतना पड़ता है, मंदोदरी ने रामायण में कही थी।
मीडिया क्यों खामोश है फिर? अगर एक कबूतर, कुछ दिन पहले आप देखे होंगे ए, मीडिया जो है वो कबूतर को पकड़ी हुई थी कि ये लगता है कि हमारे पड़ोसी देश ने भेजा है इसको, कबूतर को पकड़ती है, लेकिन एक तरफ अंधाधुंध फायरिंग होता है, तो मीडिया क्यों खामोश है?
किस मीडिया की बात करते हैं?
ये सवाल क्यों नहीं करती सरकार पे सवाल क्यों नहीं करती मीडिया?
देखिए, anjana om kashyap के पति को सीबीसी के लाख विरोध के बावजूद सीबीओ बनाया गया, रजत शर्मा को पद्म सम्मान दिया गया, रजत शर्मा को क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड में मेंबर बनाया गया, रजत शर्मा को नेहरू म्यूजियम में मेंबर बनाया गया। ArnabGoswami दो कौड़ी का लुच्चा लफंगा पत्रकार, भाजपा के राज्यसभा सांसद, बीपीएल के मालिक राजीव शेखर की कंपनी में पार्टनर है, उसके परिवार के पूरे सदस्यों को टिकट दिया जाता है। आप देख रहे होंगे देश का लुटेरा, जी न्यूज़ का मालिक, भाजपा का राज्यसभा सांसद सुभाष चंद्रा, जिसने यस बैंक में डकैती डाली। अब इन चैनलों से उम्मीद करेंगे, अंबानी के चैनल हैं, अडानी के चैनल हैं, पौने दो आंख वाला बाबा रामदेव के चैनल हैं। एक साजिश के तहत स्वामी विवेकानंद इंटरनेशनल फाउंडेशन, जिसके फाउंडर मेंबर हैं अजीत डोभाल जी, जिनके बेटे का व्यवसाय पाकिस्तान से है, जिनकी संस्था में स्वामी विवेकानंद फाउंडेशन में चाइना की नौ संस्थाओं ने चंदा दिया था। विनोद कैग, विनोद राय निकालता है कैग वाले टू जी स्पेक्ट्रम में फर्जी घोटाला, देश को लोकतांत्रिक सरकार को चुने हुए सरकार को अस्थिर करने के लिए। अन्ना जी बैठते हैं, कहाँ गए अन्ना, किस बिल में छुपे हैं? पौने दो आंख वाला बाबा रामदेव, पच्चीस रुपये डीजल, बीस रुपये पेट्रोल, दो सौ रुपये सिलेंडर, हर ग्राम पंचायतों को दो सौ से ढाई सौ रुपये देने की बात कर रहे थे कि काला धन इतना है कि अगर धरती से आसमान तक अगर सीढ़ी बनाई जाए तो फिर चढ़ के ऊपर वापस आ सकते हैं। कहाँ गए ये लोग? जो समय स्मृति ईरानी, अनुपम खेर, अमिताभ बच्चन, कुमार विश्वास, केजरीवाल, मनीष सिसोदिया सरीखे लोग, किरण बेदी सरीखे लोग, जो देश में तमाम मुद्दाओं पर आंदोलन किया करते थे, महंगाई के मुद्दे पर, रोजगार के मुद्दे पर और व्यवस्था के मुद्दे पर, आज चुप और मौन क्यों है? कहाँ गई किरण बेदी? अपने आप को ऑनेस्ट कहती थी, जनरल बी के सिंह फौजी था। अन्ना के आंदोलन में एक साजिश के तहत जिस तरीके से मैं देश के लुटेरों को सत्ता में शासन में बैठाया गया, बकैती और डकैती में भाजपा आरएसएस के नेताओं का कोई जोर नहीं है। आज पूरा देश देख रहा है, उसी बिहार में जहां पंद्रह साल से नरेंद्र मोदी जी कह रहे थे भाजपा के लोग कि भाजपा का शासन आएगा, बिहार में ये पलटेगा। पंद्रह साल से भाजपा लोजपा जदयू की सरकार है। मोदी जी पिछले चुनाव में बिहार की बोली लगा के आए थे, क्या दूं पचास लाख, साठ लाख, सत्तर लाख, एक लाख पच्चीस करोड़ रुपया दाम लगा के आए थे, एक फूटी कौड़ी नहीं दिया। उसी बिहार में इन इनका नेता जो वहां का ठेकेदार था, सत्तर घाट पुल उनतीस दिन में ढह के गिर जाता है। कहते हैं आपदा, ये लोग आपदा को अवसर में बदलने वाले लोग हैं। कोरोना महामारी में जहां पूरे देश में पीपीई किट सामग्री देनी चाहिए, वहीं यहाँ का केंद्र सरकार का वाणिज्य मंत्रालय विदेश को भेज रहा था, बेच रहा था। जब तक आटा चोर वाले मामा तेईस मार्च तक शपथ ग्रहण नहीं ले लिया मध्य प्रदेश में, तब तक कोरोना छुपा के रखे प्रधानमंत्री जी। बाईस विधायकों की नीलामी और ट्रंप की गुलामी ने पूरे देश का भट्टा बैठा दिया, देश ने देखा है।
लेकिन नेपाल तो खुद एक कमज़ोर देश है, लेकिन फिर भी इस तरह की हिम्मत करी। आप देखे होंगे अयोध्या पर विवादित बयान दिया, मीडिया खामोश, सरकार कुछ नहीं कर रही है। इतना छोटा इसकी बड़ी आँखें कैसे हो गई? बड़ी आँख तो प्रधानमंत्री।
आप इस जो देश भारत को टक्कर दे रहा हो, दुश्मन कभी कमजोर नहीं होता, कमजोर नहीं समझना चाहिए। ये हमारे देश के प्रधानमंत्री इतने कमजोर और डरे सहमे हैं कि नेपाल जैसे दो कौड़ी के देश को जवाब नहीं दे पा रहे, तो आप सोच सकते हैं कि क्या इस प्रधानमंत्री से क्या उम्मीद किया जाए। बाढ़ की समस्या है, प्रधानमंत्री जी बाढ़ की समस्या पर ध्यान नहीं दे रहे। देश का जल संसाधन मंत्री राजस्थान की सरकार को अस्थिर करने में लगा है। हम जल संसाधन मंत्री शेखावत जी से कहना चाहते हैं, भाजपा के तमाम भाजपा आरएसएस के नेताओं से कहना चाहते हैं कि डूब मरो चुल्लू भर पानी में निकम्मो जाहिलों नमक हरामो। बहुत नारा दिया था, नून रोटी खाएँगे, भाजपा को जिताएँगे। अब लोग भूखमरी से मर रहे थे, कोरोना से मरेंगे, मर रहे थे, अब बाढ़ की पानी से मरने वाले हैं। कुछ तो शर्म करो सत्ता के दलालों, हबसियों, सिर्फ सत्ता और सत्ता ही ध्यान रहता है। क्या पूर्वोत्तर के राज्यों में, चाहे आसाम हो, बंगाल हो, कोई भी राज्य हो, बिहार हो, उसके बारे में सुधि लेने का ख्याल इनका नहीं है। कब लेंगे, कब लोकतंत्र की हिफाजत करेंगे?
धन्यवाद पंकज, धन्यवाद।
जी, जय हिंद, जय भारत।